सड़कों पर तैरती नाव, घरों में घुटनों तक भरा पानी और घर की छतों पर डेरा डाले लोग।
गुजरात में भारी बारिश के चलते बड़ा हादसा हुआ है। मोरबी में सत्रह लोगों से भरी एक ट्रॉली पलट गई तेज बहाव में। ट्रॉली में सवार लोग पानी में बह गए। राहत वाली बात यह है कि हादसे की सूचना मिलते ही मौके पर लोग पहुंचे और दस लोगों को तो बचा लिया, लेकिन बाकी लोग अभी भी लापता है। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम उनकी तलाश में फिलहाल जुटी हुई।
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी को भी ऑन कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन हर समय आपको मिलता रहे। तो मेरे प्रिय भाई बहनों, Bangladesh में हालात बहुत ही खराब होते जा रहे हैं। जी हाँ, पहले हमने देखा कि Bangladesh में किस प्रकार से जो हिंसा हुई थी, जिसके कारण से वहां की जो प्रधानमंत्री को अपना पद छोड़ना पड़ा था और साथ ही साथ Bangladesh को भी छोड़ना पड़ा था। और वहां की जो प्रधानमंत्री शेख हसीना करके वो थी, उन्होंने इस्तीफा दिया और Bangladesh को छोड़कर भारत में आ गई है। अभी भारत में इस प्रकार से बताया जा रहा है और इस हिंसा में कई लोगों की मौत हो गई। जी हाँ, इस हिंसा में बताया जा रहा है कि कई लोगों को टॉर्चर भी किया गया और कई लोगों के साथ आ, मतलब हम देख सकता है कि बहुत ज़्यादा अत्याचार भी किया गया, जिसमें से हम मसीही लोगों के बारे में भी देख सकता है कि मसीही लोगों के साथ भी अत्याचार हुआ है Bangladesh में, जिन्होंने हमने रैली निकाला था और बताया था कि हमारे Bangladesh को परमेश्वर बचाए। तो हम देख सकता है कि Bangladesh में पहले हालात बहुत ही खराब थे और अभी और जो हालात है वो बहुत खराब हो चुका है। पहले जो हिंसा जारी था वो अभी कम हुआ है, लेकिन बताया जा रहा है कि Bangladesh में एक और बार बहुत बड़ा संकट आ गया है, कुदरती कहर बरस रहा है और वो है बाढ़। जी हाँ, Bangladesh में अधिकतर जिलों में बाढ़ आ गया है और बताया जा रहा है कि लगभग 50 लाख लोग इससे प्रभावित हो चुके हैं। जी हाँ, इससे प्रभावित हो चुके हैं और कई जो डैम है वो भी टूट चुके हैं और हालत बहुत ज़्यादा खराब हो चुके हैं, उनमें कई लोगों की मौत भी हो गई है इस बाढ़ के कारण। तो बताया जा रहा है कि Bangladesh में हाहाकार हो रहा है और आ, मतलब आ, अच्छा नहीं हो रहा। Bangladesh में अभी जो सामान्य जो हालत है वो अच्छी नहीं है, ठीक नहीं है, लगातार वो आ, दुख और संकटों का सामना कर रहे हैं। तो कृपया करके हम प्रार्थना करेंगे Bangladesh के लिए। Bangladesh की जो हालत है आ, परमेश्वर सुधारे, परमेश्वर रक्षा करे, मदद करे। जितने लोग आज बाढ़ के कारण आ, मतलब आ, फंसे हुए हैं, परमेश्वर उसकी सहायता करे, मदद करे। और साथ ही साथ आप भारत के गुजरात राज्य के लिए भी प्रार्थना करें, वहां पर भी बाढ़ आया हुआ है। नवसारी और वलसाड जिले में बहुत ज़्यादा बाढ़ आया हुआ है, जिसमें बताया जा रहा है कि कई लोग बह गए हैं और बाढ़ पानी घुस चुका है, कई लोग वहां से निकल चुके हैं। इस प्रकार से भी खबर हमें आ रही है। तो Bangladesh की हम बात करें तो Bangladesh में बहुत ज़्यादा बाढ़ आया हुआ है और लगभग 20 लोगों की मौत हो गई है और 10 लाख से अधिक लोग इस बाढ़ से प्रभावित हो गए हैं, जिनमें लाखों लोगों को खाना नहीं मिल रहा है, सारे संकट का सामना करना पड़ रहा है। एक नदियों से घिरा हुआ है और हाल ही के दशक में Bangladesh में कई बार बाढ़ का संकट झेल चुका है और इस बार जो बाढ़ आया है, बता रहे हैं कि भाई 30 सालों में ऐसा बाढ़ देखने के लिए मिला है। 30 सालों के बाद इतना भयंकर बाढ़ आया है, 30 साल हो गया है, उससे पहले ऐसा बाढ़ नहीं आया था, लेकिन अभी जो बाढ़ आया 2024 अगस्त में जो बाढ़ आया है वो 30 साल पहले जो बाढ़ आया था उसी प्रकार से ये जो बाढ़ आया हुआ है। Bangladesh में कुदरत का कहर बरस रहा है, इसलिए हम सभी मिलकर प्रार्थना करेंगे कि परमेश्वर जो स्थिति है वो सामान्य हो जाए। Bangladesh में राजनीतिक उथल-पुथल के बाद देश कुदरती आपदा का सामना कर रहा है। Bangladesh इन दिनों बाढ़ के हालात बहुत खराब हो गए, अधिकतर इलाकों में बाढ़ से प्रभावित हो गए हैं। यहाँ Bangladesh के लोग आरोप लगा रहे हैं कि ये जो बाढ़ आया है भारत की वजह से आया है, इस प्रकार से ये भी आरोप लगा रहे हैं। भारत के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि जो बांध के जो गेट थे वो खोल दिए, जिसके कारण से आ, मतलब ये बाढ़ आया है Bangladesh में, लेकिन ऐसा नहीं है। और बात को खाजिर कर दिया, इस बात को बताया कि भाई ये जो बाढ़ आया है वो भारत की वजह से नहीं आया, वहां पर बारिश इतना बरस गया जिसके कारण से बाढ़ आ गया है। तो कृपया करके प्रार्थना करें, भारत के गुजरात राज्य के लिए भी प्रार्थना करें, गुजरात में भी भयंकर तबाही हुआ है। आप सभी को जय मसीह की, प्रेज the Lord. प्रभु का आगमन बहुत ही निकट है।